हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbgChannel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले MP UG PG 2020 के एडमिशन्स के बारे में। तो BA Bcom BSc और MA MCom MSc के हम एडमिशन्स के बारे में बात करेंगे। दोस्तों हम प्राइवेट एडमिशन्स के बारे में बात करेंगे, रेगुलर एडमिशन्स के बारे में बात नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा जो रेगुलर एडमिशन्स है वो चल रहे हैं। अगर आपने रेगुलर एडमिशन्स में रेगुलर कॉलेज के लिए हम आपने एडमिशन नहीं किया है तो एडमिशन कर लीजिए, अभी एडमिशन चल रहे हैं। ओके, लेकिन आप बात करेंगे दोस्तों प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए, यानी कि प्राइवेट फॉर्म कब से भरे जाएंगे, प्राइवेट एडमिशन कब से होंगे। प्राइवेट का मतलब है दोस्तों गवर्नमेंट कॉलेज में प्राइवेट जो कि स्टूडेंट्स कब जो कि अपना फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, वो कब से कब तक कर पाएंगे, वो हम सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से देखने वाले हैं। कॉलेज का प्राइवेट फॉर्म कब भरा जाएगा, कब से स्टार्ट होगा, उसके लिए क्या क्या प्रोसेस होती है, सब कुछ देखेंगे। तो जो भी चैनल पहले आप विजिट कर रहे हैं, रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लेना ऐसी जानकारी पाने के लिए। और दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जो भी आपके डाउट है इंस्टाग्राम पर मैसेज द्वारा पूछ सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूं 2019 के 2019 के प्राइवेट फॉर्म के बारे में। दोस्तों प्राइवेट फॉर्म जब 2019 का प्राइवेट फॉर्म कब अप्लाई किया गया था उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले दोस्तों जब हम 2019 के बारे में सारी जानकारी देख लेंगे तो 2020 के बारे में हमको सारी जानकारियाँ मिल जाएंगी प्राइवेट फॉर्म के रिगार्डिंग। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको प्राइवेट फॉर्म के 2019 का जो प्राइवेट फॉर्म अप्लाई किया गया था उसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर ले चलता हूँ। तो दोस्तों हम आ चुके हैं जीवाजी यूनिवर्सिटी के 2019 के फॉर्म पर। जब 2019 का दोस्तों प्राइवेट फॉर्म अप्लाई किए गए थे, वो कब अप्लाई किए गए थे उससे हमको पता चल जाएगा कि हमारे 2020 में प्राइवेट फॉर्म कब से अप्लाई किए जाएंगे। ओके, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा गया है सर्व संबंधित। तो सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, जो जीवाजी यूनिवर्सिटी का है दोस्तों वही सेम यूनिवर्सिटी का रहने वाला है सभी यूनिवर्सिटी में, चाहे आपका DAVV university का हो, चाहे आपका बी यूनिवर्सिटी का हो, किसी भी यूनिवर्सिटी का हो, एमपी के अंदर सभी यूनिवर्सिटी में सेम डेट रहने वाली है। ओके, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा गया है सर्व संबंधितों की सूचनार्थ यहाँ अधिसूचित किया जाता है कि UG BA BCom BSc first year and PG MA MCom MSc mathematics first semester season 2019-20 only for private student. तो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या लिखा है, ओनली फॉर प्राइवेट स्टूडेंट के रूप में परीक्षा में बैठने वाले छात्रों के लिए नामांकन एवं रजिस्ट्रेशन कराए जाने हेतु निम्नानुसार तिथियां घोषित की जाती हैं। तो दोस्तों आपका जो प्राइवेट फॉर्म होता है वो दोस्तों ऑनलाइन भरा जाता है। सबसे पहले तो इस बात को नोटिस कर लीजिए, आपका जो प्राइवेट फॉर्म होगा, प्राइवेट स्टूडेंट्स का जो फॉर्म होगा वो आपका कहाँ से भरा जाएगा, एमपी ऑनलाइन पोर्टल से भरा जाएगा। और वो दोस्तों कैसे भराया जाएगा, वो दोस्तों भराया जाएगा ऑनलाइन, ठीक है। साथ ही आपका जो रजिस्ट्रेशन होता है, रजिस्ट्रेशन के साथ में एनरोलमेंट भी होता है, यानी कि नामांकन एवं रजिस्ट्रेशन दोनों एक ही साथ में होता है। वो कैसे होगा, एमपी ऑनलाइन पोर्टल से होता है, वो ऑनलाइन होगा। वो कैसे होगा मैं आपको जब भी स्टार्ट होगा वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। ओके, तो ये नोटिस कब आया था दोस्तों, 1 नवंबर 2019 को। कब आया था दोस्तों, 1 नवंबर 2019 को ये नोटिस आया था। अब बात करते हैं कि इसकी जो फीस कितनी रहती है दोस्तों, वो फीस रहती है वो 100 रुपये। कितनी फीस रहती है, 100 रुपये। और साथ ही जो मध्य प्रदेश के बाहर के स्टूडेंट्स के लिए रहती है 200 रुपये, यानी कि 100 रुपये में आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। साथ ही मध्य प्रदेश के बाहर के लिए जो रहता है वो 200 रुपये। इसके बाद में आपको अपने कॉलेज की फीस को सबमिट करना होता है, जैसा रेगुलर बेसिक पर चल रहा है वैसा ही प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए रहता है। ओके।
अब दोस्तों बात करते हैं जो इसकी लास्ट डेट कितनी रखी गई थी, 5 नवंबर 2019, यानी कि 5 नवंबर 2019 को दोस्तों, 5 नवंबर 2019 को जो अपना रजिस्ट्रेशन कराना था, 5 नवंबर 2019 इसकी लास्ट डेट रखी गई थी। और सबसे पहले तो अब बात करते हैं इसकी जो लास्ट डेट थी 8 नवंबर 2019 तक, और हमको अपना जो फॉर्म क्या था कॉलेज में वेरीफाई करवाना था 8 नवंबर तक। ओके, जैसे हमको रेगुलर बेसिक पर कराना होता है उसी तरह से। ओके, अब देखते हैं हमारा जो 1 नवंबर 2019 को क्या किया गया था, फॉर्म आया था 1 नवंबर 2019 को फॉर्म आया था और 8 नवंबर तक हमको वेरीफाई कराना था, 5 नवंबर इसकी लास्ट डेट रखी गई थी। अब दोस्तों यहाँ से आपको अंदाज़ा लग गया होगा दोस्तों। तो दोस्तों जब आया था 1 नवंबर 2019 को, 1 नवंबर 2019 कब था दोस्तों, 2019 में जब कोविड वन नाइन नहीं था, यानी कि ऐसा कोई भी नहीं था। और जो हमारा जो सेशन होता है वो जुलाई से स्टार्ट हो गया था, स्टडी का सेशन जुलाई से स्टार्ट हो गया था, ठीक है। लेकिन इस बार क्या हो रहा है दोस्तों, कोविड वन नाइन की वजह से 2020 में जो आपका जुलाई में जो आपका रेगुलर के फॉर्म जो कि कंप्लीट हो जाने चाहिए थे जुलाई में, लगभग लगभग 1 अगस्त से 10 अगस्त के बीच जो कंप्लीट हो जाने चाहिए था, वो अभी तक चल रहा है सितंबर तक, यानी कि पूरा का पूरा डेढ़ माह लेट, यानी कि पूरे के पूरे डेढ़ महीने लेट रहा है पूरा पूरा सेशन, ठीक है। इस हिसाब से आपको इस हिसाब से लग गया होगा अंदाज़ा कि हमारा कब आने वाले हैं फॉर्म। तो 2020 की अगर हम बात करें तो 2020 में हमारे जो फॉर्म आएंगे 1 नवंबर 2019 को जो आया था, लगभग लगभग ज़्यादा टाइमिंग नहीं रहेगा, क्योंकि 1 अक्टूबर को हमारा कौन क्या हो जाएगा, जो रेगुलर सेशन स्टार्ट हो जाएगा, स्टडी का सेशन स्टार्ट हो जाएगा 1 अक्टूबर से। 1 अक्टूबर से सेशन हमारा स्टार्ट हो जाएगा और लगभग लगभग हमारा 1 अक्टूबर तक क्या है दोस्तों, 1 अक्टूबर तक हमारा रेगुलर फॉर्म भी कंप्लीट हो जाएंगे स्टूडेंट्स के, रेगुलर फॉर्म कंप्लीट हो जाएंगे। और लगभग लगभग इसके एक महीने बाद, यानी कि हम कह सकते हैं पहले आया था 1 नवंबर में, 1 नवंबर 2019 को आए थे फॉर्म। अब लगभग लगभग जो फॉर्म आएंगे हमारे प्राइवेट के, वो फॉर्म आएंगे हमारे दोस्तों 15 नवंबर के बाद में। जी हाँ दोस्तों, 15 नवंबर ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहेगा, 15 से 20 नवंबर जो कि दिन का डिफरेंस रहने वाला है। तो हमारे जो प्राइवेट फॉर्म आ जाएंगे कब से कब तक आ जाएंगे दोस्तों, 15 से 25 नवंबर के बीच में हम मान सकते हैं हमारे फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएंगे। नवंबर में 15 से 25 नवंबर के बीच में हमारे फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएंगे। मध्य प्रदेश के अंदर किसी भी यूनिवर्सिटी का हो, चाहे आपका जीवाजी यूनिवर्सिटी का हो, चाहे आपका D A B B university का हो, चाहे आपका R D B B university का हो, चाहे आपका बी यूनिवर्सिटी का हो, X Y Z A P S U university का हो, किसी भी यूनिवर्सिटी का हो, लगभग लगभग 15 से पच्चीस यूनि-, 25 नवंबर के बीच में प्राइवेट फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएंगे। यूजी का हो, चाहे आपका B A B com B S C का हो, चाहे आपका M A M com M S C का हो, सभी का सेम डेट रहेगा। एक न-, यानी कि 15 से लेकर 25 नवंबर के बीच में हमारा जो प्राइवेट फॉर्म है स्टार्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि प्राइवेट स्टूडेंट्स के जो कि एडमिशन कब से होंगे, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अब आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि आपके जो एडमिशन्स होंगे प्राइवेट एडमिशन्स, प्राइवेट एडमिशन जो हमारे होने वाले हैं, अब वो हमारे होने वाले हैं दोस्तों, वो होंगे हमारे 15 नवंबर से लेकर 25 नवंबर के बीच में कभी भी हमारे जो कि एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। ओके, तो ये थी जानकारी जो आपके लिए जानना जरूरी था। उम्मीद कर रहा हूँ जानकारी समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, जिससे कि सभी छात्रों को इस बारे में नॉलेज मिल सके। और आपको कोई भी डाउट होता है तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। दोस्तों वीडियो को यहीं पर करते हैं, मिलते हैं इस वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।